आज हम बनाने वाले हैं तंदूरी बटर नान, विदाउट इस्ट, विदाउट ओवन, पतलब बिना इस्ट के बनाएंगे हम, चलो स्टार्ट करते हैं, तो उसके लिए मैंने लिया है दो कप मैदा, उसमें हम जा लेंगे एक टेबल स्पून शुगर, शकर और नमक, आदा टेबल स्पून और आदा टेबल स्पून बेकिंग, सोड़ा और तीन टेबल स्पून दहीं, और तीन टेबल स्पून टेल, इसको अच्छे से हम गून लेंगे, हमें इसका डो सॉफ्टी बनाना है थोड़ा मैंने पानी डाला है और अब थोड़ा पानी डालेंगे अराउंड हाफ अकप पानी लगा है मेको इसमे कहीं के विल से ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है इसमें इसको मच्चे से गूस लेंगे हमें डो सॉफ्टी रखना है थोड़ा सा तेल लगा के भी पूस लेंगे हम इसको हम उपर से और तेल लगाएंगे और इसको हम 30 मिनिट्स के लिए हम उसको ढखके रखेंगे 30 मिनिट्स के बाद ये कुछ ऐसा पूस जाएगा उसको हम अच्छे से और बूद लेंगे अब इसमें से हम थोड़ा सा डो लेंगे आपको इस जितना साइब का नान बनाना है उतना साइब का लेंगे वैसे जो तंदूरी रोटी तंदूर में बन लिए पर आज हम मुझे तबे बना रहे हैं थोड़ा मैलादस करेंगे और अब एक साइट को हम पानी लगाना है ताकि वो तवे को ही चिसके रहे अब पानी जिस साइट पे लगाया है उसको हम तवे पे दालेंगे उसको सब्सक्राइस करेंगे अब देख सकते हो कितना हुल गया है अब दवे को टरन करेंगे और दुसरी साइट भी शेक लेंगे अब देख सकते हो कितना फूल गया है मैं पूरी साइट सेक लेना है दोनोर साइट से सिख जाने के बाद हम इसको निकाल लेंगे और ये बटर नान है तो हम इसमें तो बटर डालेंगे ही तो एक डेबल स्पुन उने बटर लिया है उसमें धारा धनिया दाला है उसको मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से बटर ऐसा ही बटर नान लग रहा है, तंदूरी बटर नान बनके तयार है, इसको आप बटर चिकन के साथ खाओ, बहुत ही अच्छा लगता है, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, थैंक यू,